Hello doston, आज हम बनाएंगे सिर्फ एक कटोरी सूजी से पूरे परिवार के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हल्का फुल्का सा नाश्ता। इस नाश्ते को आप सिर्फ 10 मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी ली है। सूजी आप बारीक या मोटी कोई सी भी ले सकते हैं और इसे हम डाल देंगे मिक्सी जार में और साथ में हम डाल देंगे एक कटोरी पानी। तो एक कटोरी सूजी लिया है तो एक कटोरी ही यहाँ पर हम पानी डालेंगे। थोड़ा सा यहाँ पर आधी छोटी चम्मच के करीब चीनी डाल देना है, यानी कि शक्कर, और साथ में आधी छोटी चम्मच के करीब ही नमक ऐड कर देंगे या फिर स्वाद अनुसार नमक डाल देना है। साथ में एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे, रिफाइंड ऑयल। और इसमें थोड़ी सी खटास के लिए यहाँ पर मैंने नींबू का रस इस्तेमाल करा है, आप चाहे तो यहाँ पर दही भी डाल सकते हैं। तो एक नींबू का रस डाल देंगे और साथ में एक हरी मिर्च भी तीखे के अनुसार इसके अंदर डाल देना है। थोड़ा सा अदरक का कुछ टुकड़ा है, ये भी हम इसमें डाल देंगे और इन सबको एकदम बारीक यहाँ पर पीस करके तैयार कर लेना है। तो देख सकते हैं हमारा जो बैटर है वो यहाँ पर तैयार हो गया है। तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर बैटर को ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला करना है। तो जितना हमने सूजी लिया था उतना ही हमने पानी लिया है। तो आप देख सकते हैं बैटर की जो थिकनेस है वो कुछ इस तरह से यहाँ पर नज़र आ रही है। ना ही ये बहुत ज़्यादा पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा है। अब इसे ढक करके करीब पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे, जिससे सूजी हमारी फूल जाए। तो अगर आप बारीक वाली सूजी इस्तेमाल कर रहे हैं तो उससे आप तुरंत ही ये नाश्ता बना सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है कि जिस प्लेट या फिर बर्तन में आप इसे स्टीम करना चाहते हैं उस पर थोड़ा सा तेल लगा लीजिए। तो यहाँ पर मैंने ये प्लेट ली हुई है और इस पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, जिससे हमारा नाश्ता अच्छे से इसमें से बाहर निकल सके। तो यहाँ पर जो है पाँच मिनट हो गए थे और सूजी भी हमारी फूल चुकी है। तो मेरी जो ये सूजी थी वो थोड़ी सी मोटी वाली थी, इसलिए मैंने इसे रेस्ट पे छोड़ा था। तो आप देख सकते हैं बैटर कुछ इतना गाढ़ा जो है नज़र आ रहा है। अब इसमें हम आधा चम्मच के करीब इनो फ्रूट सॉल्ट डाल देंगे। इसके जगह पर आप मीठा सोडा भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर पूरी पैकेट नहीं डाली है, आधा पैकेट ही डाला है, यानी कि आधा चम्मच ही यहाँ पर यूज़ करेंगे। अब इस पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से बैटर के साथ में मिक्स कर लेना है। तो बहुत ही अच्छे से मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं बैटर हमारा बहुत ही ज़्यादा फ्लफी दिख रहा है, फूला फूला सा हो गया है इनो डालने के बाद में। और इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और उसके बाद फटाफट से इस प्लेट में हम इसे पलट देंगे, यानी कि इसके अंदर हमें डाल देना है। और दूसरी तरफ मैंने पहले से ही गैस पर जो है पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पर जो बैटर है वो हमारा सारा ही इस प्लेट के अंदर आ गया है एक साथ में ही पूरा ही। तो अब हमें क्या करना है, ऊपर से थोड़ा सा इसे और अच्छा दिखाने के लिए इसके ऊपर से हम डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर ऊपर से ऐड कर देंगे। तो इस तरह से चुटकी से यहाँ पर छिड़क देना है इसके ऊपर, इससे ये देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही स्टीमर को चढ़ा दिया था और इस पर आधी गिलास के लगभग पानी डाल करके रखा और एक स्टैंड अंदर डाल दिया है। और जो नींबू के छिलके थे उसे भी हमने इसके अंदर रख दिया है, इससे जो बर्तन है वो हमारा ख़राब नहीं होगा। अब हल्के हाथ से इसे हम हमारे नाश्ते को इसके अंदर डाल देंगे और इसे ढक करके करीब 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करेंगे वरना जो नीचे का पानी है वो ऊपर भी आ सकता है। तो आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता जो है वो बन करके तैयार हो गया और बहुत ही ज़्यादा फ्लफी बना है, एकदम फुला फुला सा नाश्ता हमारा बन करके तैयार हुआ है दोस्तों।
तो यहाँ पर अब इसे हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसके बाद इसे हम इसमें से निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम फूला फूला और झटपट से हमारा नाश्ता बनता है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे नारियल की चटनी, ग्रीन चटनी किसी भी चीज़ के साथ में खा सकते हैं, बच्चों के टिफ़िन में भी बना करके दे सकते हैं। बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती है इस नाश्ते को बनाने में और बहुत ही झटपट से बनने वाला नाश्ता है। तो दोस्तों आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लग रही है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो थोड़ी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे हम प्लेट पर उल्टा इस तरह से रख के जो है टैप करेंगे तो ये अच्छे से निकल जाएगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर चिपक गया था प्लेट के अंदर क्योंकि अभी ये बीच में थोड़ा सा गर्म है। तो आप देख सकते हैं हमारा ये जो नाश्ता एकदम फुला फुला सा फ्लफी और एकदम बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बना हुआ है दोस्तों। तो मैं एक काट करके आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ किस तरीके से ये नज़र आ रहा है अंदर से। एकदम ब्रेड से भी ज़्यादा सॉफ्ट ये बनता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो एक बार आप इस नाश्ते को इस तरह से ज़रूर बना करके ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर आप इस रेसिपी को फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहाँ पर आप मेरे चैनल को फॉलो भी कर सकते हैं अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए। तो लीजिए तैयार है हमारा सूजी का झटपट से बनने वाला नाश्ता। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नाश्ता होता है दोस्तों ये, और ये ब्रेड से भी ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है। तो एक बार आप इस नाश्ते को इस तरह से ज़रूर बना करके ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और बहुत ही ज़्यादा हल्का फुल्का सा नाश्ता है तो आप इसे वेट लॉस के दौरान भी बना करके खा सकते हैं दोस्तों। तो आप देख सकते हैं अंदर से कितना ज़्यादा स्पॉन्जी और फुला फुला सा बना है। तो दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.